हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज मैं आपको नाड़ी दोष के विषय की विशेष जानकारी, बहुत से लोगों को समझ में नहीं आ रहा है, वे प्रश्न भी कर रहे हैं, इसलिए इस विषय को समझाना बहुत ही ज़रूरी हो गया है, क्योंकि जब तक इस विषय को नहीं समझेंगे आप नाड़ी दोष देखेंगे और मिलान को छोड़ देंगे, और मिलान शुभ है तब भी आप उस विवाह को नहीं करते हैं। तो यहाँ पर देखें, नक्षत्र पाद वेध किसे कहते हैं। यह प्रश्न मेरे पास बार-बार आ रहा है, समझ नहीं पा रहे हैं। तो डिस्क्रिप्शन में भी मैं बहुत सारे वीडियो आज ना-, नाड़ी के डाल दूंगा, उन्हें आप अवश्य देखें। ये पादवेध है क्या, इस विषय को समझने के लिए सबसे पहले तो आप नाड़ी को समझें। आजकल लोग घर बैठे ही सॉफ्टवेयर निकाल कर उसमें देख लेते हैं और वहाँ पर देखते हैं कि अष्टकूट होते हैं। इस प्रकार का एक चार्ट आप देखें, इस चार्ट को ध्यान से। वर्ण वश्य तारा योनि ग्रह मैत्री गण भकुट नाड़ी, ये आठ कूट होते हैं। और इसी प्रकार का चार्ट आपके सामने आ जाता है जब आप घर बैठे मिलान देखते हैं लड़के और लड़की का। मान लीजिए आपका लड़का है और लड़की देख रहे हैं, या आपकी लड़की है किसी लड़के से मिलान देख रहे हैं, तो इस प्रकार का चार्ट आपके सामने आता है। और फिर उसके आगे अंक भी लिखे हुए होते हैं कि नाड़ी में तो जीरो आ गया या भकुट में जीरो आ गया, तो आप यह मानकर चलते हैं कि नाड़ी दोष हो गई या भकुट दोष हो गई। भकुट के बारे में भी मैंने अनेक वीडियो बताए हैं और नाड़ी में भी मैंने अनेक वीडियो आपको बताए हैं, और उसके माध्यम से मैंने आपको समझाया है कि नाड़ी के आगे यदि जीरो लिखा हो, आठ में से जीरो अंक मिल रहे हैं, तब भी मिलान शुभ होता है। उसकी कंडीशन मैंने उन वीडियो में बताई है, इसी वीडियो के नीचे आप डिस्क्रिप्शन में देखें और आप हमारे दूसरे वीडियो भी देखें जिनमें हमने मिलान संबंधी बहुत ही महत्वपूर्ण भकुट के बारे में भी जानकारी दी है कि बहुत सी परिस्थितियां ऐसी होती है कि भकुट दोष भी नहीं लगता है। तो आप सबसे पहले तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, यहाँ लाल बटन है उसे दबाएं, सब्सक्राइब करें और ऑल वीडियो पर जाकर ऑल दबाएं। उसी सब्सक्राइब के ऊपर ऑल लिखा हुआ, ऑल पर दबाएंगे तो आपको सारे वीडियो दिखेंगे। बहुत सी बार लोगों को वीडियो ही नहीं दिखाई दे रहे हैं, तो यह सबसे बड़ी समस्या है। तो आज पादवेध की बात हो रही है, इस चार्ट को ध्यान से देखें और इस चार्ट में देखें कि नाड़ी के आगे जीरो लिखा हुआ है। आप घर पर ही देख लेते हैं, आप यह मानकर चलते हैं अब इस मिलान को नहीं करना, और यह आप सबसे बड़ी गलती करते हैं। घर बैठे ही आप नाड़ी दोष देख लेते हैं, नाड़ी के आगे आठ लिखा है तो आप मानकर चलते हैं नाड़ी दोष नहीं है, लेकिन जीरो लिखा हुआ है तो आप यह मान लेते हैं अब तो नाड़ी दोष हो गया, और आपके हाथ से अच्छा मिलान छूट जाता है।
लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि नाड़ी के आगे आठ के आगे जीरो लिखा है तब भी मिलान हो सकता है। और आज बताऊंगा केवल पादवेध को। ये पादवेध क्या समस्या है, ये कौन सा विषय है, इसके बारे में लोग पूछ रहे हैं। तो आप समझें कि लड़का और लड़की दोनों की जब कुंडली मिलान करते हैं तो उनकी नाड़ी देखते हैं, आदि, मध्य और अंत्य। तीन प्रकार की नाड़ी होती है, आदि, मध्य और अंत्य। आदि को आद्य भी बोलते हैं। तो इसी प्रकार वात, पित्त और कफ। आदि का मतलब वात, मध्य का मतलब पित्त और अंत्य का मतलब कफ। दोनों की एक ही नाड़ी हो तो नाड़ी दोष होता है। लड़के की नाड़ी और लड़की की नाड़ी दोनों एक हो तो नाड़ी दोष लगता है, लेकिन सभी परिस्थितियों में नहीं लगता है। इसलिए इस वीडियो को बनाया गया है। और आज पाद वेद की चर्चा होगी, नक्षत्र के चरण की चर्चा होगी। दोनों की नाड़ी एक हो, अंत्य हो तो कफ बढ़ जाता है, शरीर में रोग बढ़ जाते हैं, कफ से जुड़े हुए, ठंडक से जुड़े हुए रोग बढ़ रहे हैं, तो यह समस्या हो जाती है। और बहुत सी बार लोग इसे संतान से भी जोड़ देते हैं, लेकिन सही नहीं है, क्योंकि संतान के लिए कुंडली देखनी भी अति आवश्यक है। कुंडली में भी गुरु की स्थिति देखनी बहुत आवश्यक है। केवल नाड़ी देखने से संतान नहीं होगी, यह एक भ्रांति है। नाड़ी दोष हो रहा है तो संतान होगी ही नहीं, ऐसा सुनने में आता है, लेकिन यह एक गलत तथ्य है। आपको कुंडली भी देखनी पड़ेगी। कुंडली में पंचम भाव देखना पड़ेगा, सप्तम भाव देखना पड़ेगा, छठे भाव को भी देखना पड़ेगा। विशेषकर लड़की की कुंडली में गुरु की स्थिति भी देखनी पड़ेगी, लड़के की कुंडली में भी पंचम भाव की स्थिति देखनी पड़ेगी, शुक्र की स्थिति लड़के के लिए देखनी पड़ेगी। तो पादवेध क्या है? जब लड़के और लड़की का मिलान किया जाता है, ये जो पादवेध जो चक्र आपके दिमाग में बार बार घूमता है कि ये पादवेध है क्या, प्रश्न भी कर रहे हैं, तो यह पादवेध तभी देखा जाता है जब गुण 28 मिलते हैं। लड़के लड़की का मिलान 28 गुण हो जाता है, केवल नाड़ी नहीं मिलती है। जो इससे पहले मैंने एक चार्ट बताया, वर्ण, वश्य, तारा, योनि, ग्रह मैत्री, गण, भकुट, भकुट तक तो सारे गुण मिल जाते हैं, लेकिन केवल नाड़ी के गुण यदि नहीं मिलते हैं तो आठ गुण कम हो जाते हैं छत्तीस में से, क्योंकि नाड़ी के आठ गुण होते हैं, सबसे ज़्यादा गुण भी नाड़ी के ही होते हैं। तो छत्तीस में से आठ गुण गए तो बचे अट्ठाईस। ऐसा कब होता है? ऐसा तभी होता है, पादवेध दोष तभी देखा जाएगा जब लड़के और लड़की का नक्षत्र एक ही हो। ध्यान से सुने, लड़के की राशि और लड़की की राशि दोनों समान हो, एक ही हो। जैसे मेष राशि मान लीजिए आप, लड़के की राशि और लड़की की राशि मेष है और अश्विनी नक्षत्र है, दोनों का ही अश्विनी नक्षत्र है, तब 28 गुण ही मिलते हैं, नाड़ी दोष लिखा हुआ आता है। लेकिन ऐसी स्थिति में भी नाड़ी दोष कब नहीं होगा, उसे कहते हैं पादवेध। पादवेध का मतलब पैर, पाद का अर्थ होता है पैर। नक्षत्र के चार चरण होते हैं, चार पद होते हैं, उसे पाद बोलते हैं। तो चार चरण जो होते हैं उनको देखना अति आवश्यक है। एक ही नक्षत्र हो लड़के और लड़की का, तब ही इस बिंदु को देखा जाता है, अन्य स्थिति में नहीं। मान लीजिए लड़की का नक्षत्र अलग है, लड़के का नक्षत्र अलग है, तब पादवेध नहीं देखा जाता है। इस बात को नोट कर लीजिए। जब दोनों की राशि एक है और नक्षत्र भी एक ही है, वही नक्षत्र है दोनों का जन्म नक्षत्र, तभी पादवेध देखा जाता है। तो पादवेध कैसे देखते हैं? जैसे मान लीजिए लड़के का अश्विनी नक्षत्र है, एक नक्षत्र मान लेते हैं, लड़के का अश्विनी नक्षत्र है और लड़की का भी अश्विनी नक्षत्र है। अब वहां पर गुण तो 28 मिल जाएंगे, या कोई अन्य नक्षत्र ले लेते हैं। जैसे मान लीजिए आपने ले लिया नक्षत्र पुष्य नक्षत्र, लड़के का भी पुष्य है, लड़की का भी पुष्य है, दोनों का एक ही नक्षत्र है, तब 28 गुण तो मिलते हैं, लेकिन नाड़ी के आगे जीरो लिखा हुआ था। ऐसी स्थिति में भी विवाह कर सकते हैं, शुभ हो जाता है। ऐसी स्थिति में भी नाड़ी दोष नहीं लगेगा। क्यों? अब पादवेध का अर्थ होता है चरण अलग अलग हों, तो पादवेध के कारण नाड़ी दोष नहीं लगेगा। कैसे? अब आप समझें इसको। मान लीजिए दोनों का एक ही नक्षत्र है, मान लीजिए दोनों का एक ही नक्षत्र है, एक ही राशि है, राशि तो एक ही होगी और नक्षत्र भी एक ही है, या राशि अलग अलग है। मान लीजिए राशि अलग अलग है, बहुत सी बार ऐसा भी होता है राशि अलग अलग है, लेकिन नक्षत्र एक ही होना चाहिए। उसी नक्षत्र में लड़के का जन्म है और लड़की का भी उसी नक्षत्र में जन्म है। ध्यान से सुन लें बार बार, बार बार कहने का तात्पर्य यही है कि आप समझ ही नहीं पा रहे हैं। लड़के और लड़की का जन्म एक ही नक्षत्र में हो, उनका आपस में मिलान कर रहे हैं, विवाह करना चाहते हैं, ऐसी स्थिति में पाद वेध देखा जाता है। लेकिन पहले चरण का, क्योंकि हर नक्षत्र के चरण चार होते हैं, आप अपनी कुंडली खोलकर देखें लड़के या लड़की की, उसकी कुंडली में लड़के या लड़की का जो भी नक्षत्र है, हो सकता है उसका चरण अलग अलग हो। ऐसी स्थिति में पादवेध दोष नहीं लगेगा और मिलान शुभ हो जाएगा। कैसे? मान लीजिए दोनों का अश्विनी नक्षत्र है, लड़के का पहला चरण है और लड़की का दूसरा चरण है, तो नाड़ी दोष नहीं लगेगा, विवाह कर सकते हैं। लड़के का पहला चरण है, लड़की का तीसरा चरण है, तब भी नाड़ी दोष नहीं लगेगा, विवाह कर सकते हैं। एक ही नक्षत्र है लेकिन चरण अलग अलग है। लेकिन अब दोष किसके साथ लगेगा? पहले चरण का चौथे चरण के साथ दोष लगेगा।
जैसे अश्विनी नक्षत्र है लड़के का, पहला चरण है, और लड़की का भी अश्विनी नक्षत्र है लेकिन चौथा चरण है, तो नाड़ी दोष लगेगा। ध्यान से सुन ले मैं। इसी प्रकार लड़के का चरण दूसरा है अश्विनी नक्षत्र का, उसी नक्षत्र का दूसरा चरण है, और लड़की का उसी नक्षत्र का तीसरा चरण है, तो नाड़ी दोष लगेगा। तो पहले का चौथे चरण के साथ नाड़ी दोष लगता है, दूसरे का तीसरे चरण के साथ नाड़ी दोष लगता है, यही पादवेध कहलाता है। दोनों का एक ही नक्षत्र हो, पहले का चौथे के साथ, चाहे उल्टा सीधा भी हो सकता है। कैसे? जैसे लड़की का पहला हो, लड़के का चौथा है, तब भी नाड़ी दोष लगेगा। या लड़की का दूसरा है, लड़के का तीसरा है, तब भी नाड़ी दोष लगेगा, क्योंकि दूसरे का तीसरे के साथ चरण के साथ और पहले चरण का चौथे चरण के साथ पादवेध दोष लगेगा, नाड़ी दोष लगेगा। लेकिन मैंने आपको पूर्व में ही बताया है कि चौदह नक्षत्र ऐसे होते हैं, उनमें यदि लड़का लड़की दोनों का जन्म हो, दोनों का मिलान हो रहा हो, तो नाड़ी दोष नहीं लगेगा। इसलिए उस वीडियो को भी आप अवश्य देखें, डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो को मैं डाल दूंगा। उसका शीर्षक भी यही है कि चौ, इन चौदह नक्षत्रों में नाड़ी दोष नहीं लगेगा। तो ये चौदह नक्षत्र तो ऐसे भी हैं जिनमें लड़का लड़की दोनों का जन्म हो या दोनों का उन चौदह नक्षत्रों में से ही हो, राशि मैत्री हो, तो नाड़ी दोष नहीं लगेगा। तो नाड़ी दोष सभी परिस्थितियों में नहीं लगता है, उसकी स्थितियां देखनी पड़ती है। बिना विचारे अगर आप मिलान करेंगे, घर बैठे मिलान करेंगे, तो बहुत सी बार अच्छे अच्छे मिलान छूट जाएंगे। आपके आसपास में कोई अच्छा ज्योतिषी हो, उससे संपर्क करें, या आप मुझसे भी प्रश्न करेंगे तो मैं भी बताऊंगा, लेकिन आपको नक्षत्र भी बताना पड़ेगा, चरण भी बताना पड़ेगा, तभी पादवेध देखा जाता है। और पादवेध जो होता है वह एक ही नक्षत्र में देखा जाता है। यदि लड़का और लड़की दोनों का नक्षत्र एक ही हो तभी विशेष नक्षत्र पर ही चलता है पादवेध, क्योंकि उसी नक्षत्र के अलग अलग चरणों में वर वधु का जन्म है, तभी पादवेध देखा जाता है। अधिक जानकारी के लिए यदि आप संपर्क करेंगे तब भी मैं बताऊंगा, आपको मैसेज करेंगे तब भी बताऊंगा। लेकिन पादवेध अलग अलग नक्षत्रों में नहीं देखा जाता है कि लड़के का नक्षत्र तो कोई अलग है, लड़की का नक्षत्र कोई अलग है, और फिर वहां आप पादवेध देख रहे हैं, ऐसे नहीं देखा जाता। एक ही नक्षत्र हो, दोनों का जन्म एक ही नक्षत्र में हो, ऐसी स्थिति में ही पादवेध दोष देखा जाता है। और उसकी भी कंडीशन मैंने बता दी कि पहले का चौथे के साथ, चौथे चरण के साथ, दूसरे का तीसरे चरण के साथ ही दोष लगेगा। ऐसा नहीं, ऐसा नहीं है कि पहले का दूसरे के साथ दोष लग रहा है, पहले का दूसरे और तीसरे चरण के साथ कोई दोष नहीं लगेगा। इसी प्रकार चौथे का दूसरे और तीसरे चरण के साथ कोई दोष नहीं लगेगा। तो इस बात को समझना पड़ेगा, तभी आप नाड़ी दोष को अच्छी तरह से समझ पाएंगे। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।